खाद्य तेल की कीमतों में विदेशी बाजारों में लगातार गिरावट बरकरार है। मलेशियाई पाम तेल वायदा में गिरावट देखने को मिल रही है। मलेशियाई पाम तेल स्थानीय तेल की कीमतों पर लगातार दबाव बनता जा रहा है। वहीं गुरुवार को पाम तेल इंदौर बीस रुपए टूटकर ग्यारह सौ ग्यारह रुपए प्रति 10 किलो पर पहुँच गया। वहीं सनफ्लावर और सोयाबीन की आवक से भी अन्य खाद्य तेल कीमतों पर दबाव पड़ेगा। प्लांटों ने सोयाबीन तेल के दाम पाँच से दस रुपए घटा दिए हैं। बिकवाली का दबाव और sarson तेल की मांग कम होने से sarson की कीमतें भी नीचे आई हैं। वहीं मंदसौर मंडी में नए सोयाबीन की आवक शुरू हो चुकी है और नया सोयाबीन ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए क्विंटल तक बिक चुका है। सप्लाई बढ़ने से तेल में गिरावट है और चीन की कम मांग भी बाजारों में गिरावट का काम कर रही है, जिससे सप्लाई में कमी और चीन में कोविड 19 पर अंकुश लगाने के लिए नए प्रतिबंधों के साथ वैश्विक अर्थव्यवस्था और धीमी हो सकती है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि आने वाले समय में खाद्य तेल की कीमतों में बहुत ज्यादा ना तो गिरावट की उम्मीद है और ना ही कोई तेजी आने की फिलहाल उम्मीद दिखाई दे रही है। Bureau report, market times TV.